चर्चा चल रही है षड्द्रव्यों पर। जैन दर्शन में षड्द्रव्य के अंतर्गत आज का टॉपिक है PUDGAL DRAVYA। इसे पुद्गलास्तिकाय भी कहते हैं। जैसा कि आपको विदित है कि षट्द्रव्यों का विभाजन रूपी और अरूपी, अस्तिकाय और अनस्तिकाय, जीव और अजीव दृष्टि से किया जाता है। इस दृष्टि से यदि हम विचार करें PUDGAL DRAVYA पर, तो PUDGAL DRAVYA अस्तिकाय द्रव्य कहलाता है। PUDGAL DRAVYA रूपी द्रव्य है। PUDGAL DRAVYA अजीव द्रव्य है, यानी पुद्गल अजीव द्रव्य के अंतर्गत आता है। विज्ञान में जिसे मैटर कहा गया है, जैनिज्म में उसको पुद्गल कहा गया। इसको परिभाषित करते हुए कहा गया है, पूरन गलन धर्मत्वात् इति पुद्गलः, जिसमें मिलने और गलन करने की शक्ति हो, क्षमता हो, धर्म हो, उसे PUDGAL DRAVYA कहते हैं। जो प्रतिक्षण मिलता गलता रहे, बनता बिगड़ता रहे, वह PUDGAL DRAVYA है। जैसा कि हम बता चुके हैं कि पुद्गल ही एक मूर्त द्रव्य है, इसके अलावे सभी द्रव्य अमूर्त हैं। PUDGAL DRAVYA अचेतन द्रव्य के अंतर्गत आता है। एकमात्र जीव द्रव्य है जो चेतन द्रव्य है। जीव के अलावे जो पांच द्रव्य हैं जो अजीव द्रव्य कहलाते हैं, वह सभी अचेतन द्रव्य हैं। पुद्गल के बारे में कहा गया है कि स्पर्श रस गंध वर्णवंतः पुद्गलाः, स्पर्श रस गंध वर्ण से जो युक्त है उसे पुद्गल कहते हैं। यह पुद्गल की खास विशेषता है, खास गुण है, इसकी अपना गुण है पुद्गल की। स्पर्श, रस, गंध और वर्ण से जो युक्त है उस वह पुद्गल है। यह द्रव्य खंडित भी होता है और आबद्ध भी होता है। पुद्गल को खंडित भी किया जा सकता है और उसको आबद्ध भी किया जा सकता है, मिलाया भी जा सकता है। पुद्गल के चार भेद हैं: स्कंध, देश, प्रदेश और परमाणु। इन चारों भेदों पर एक एक करके हम विचार करते हैं। पहला भेद है स्कंध। दो से लेकर अनंत परमाणुओं का समूह स्कंध कहलाता है। स्कंध द्विप्रदेशी होते हैं, त्रिप्रदेशी होते हैं। ऐसे ही चतुःप्रदेशी, पंचप्रदेशी, दस प्रदेशी, संख्येय, असंख्येय और अनंत प्रदेशी, अनंत परमाणुओं के संयोग, संयोग से अनंत प्रदेशी स्कंध का निर्माण होता है।
दूसरा भेद है जिसको हम कहते हैं स्कंध। पहला भेद स्कंध, दूसरा भेद जिसको हम देश कहते हैं। स्कंध का बुद्धि कल्पित विभाग देश है। स्कंध का बुद्धि कल्पित, बुद्धि से कल्पना किया गया विभाग, उसको हम देश नाम देते हैं। देश स्कंध से पृथक नहीं होता, यदि पृथक हो जाए तो वो फिर स्कंध का निर्माण कर लेता है, वो स्कंध कहलाने लगता है, वो देश नहीं कहलाएगा। तीसरा भेद है जिसको हम प्रदेश कहते हैं। प्रदेश परमाणु जितने भाग को कहते हैं। परमाणुवत प्रदेश परमाणुवत निरंश प्रदेश, वस्तु के अत्यंत सूक्ष्म अंश को प्रदेश कहते हैं। परमाणु जब स्कंदगत है तब वह प्रदेश, यदि परमाणु स्कंद से पृथक हो जाए फिर वह प्रदेश नहीं, फिर वह परमाणु कहलाने लगता है। स्कंध का सूक्ष्मतम भाग प्रदेश प्रदेश है, जिसका पुनः विभाग नहीं किया जा सके उसे प्रदेश कहते हैं। उदाहरण, हजारों तंतुओं से निर्मित वस्त्र में प्रत्येक तंतु प्रदेश है। वस्त्र का निर्माण जब होता है तो उसमें हजारों तंतु लगते हैं तब वस्त्र बनता है। उसमें एक एक तंतु एक एक प्रदेश है, एक एक प्रदेश मिलकर के स्कंध का निर्माण होता है। वैसे ही एक एक तंतु मिलकर के वस्त्र का निर्माण होता है। यदि वह तंतु पृथक हो जाएं फिर वह प्रदेश नहीं कहलाएंगे, फिर वह परमाणु कहलाएंगे। चौथा परमाणु, परमाणु अविभाज्य, अच्छेद्य, अभेद्य और अग्राह्य होता है। इसका विभाजन नहीं किया जा सकता, इसका छेदन भेदन नहीं किया जा सकता, यह इंद्रियों से ग्राह्य नहीं है, इसलिए इसे हम अग्राह्य कहते हैं। परमाणु अत्यंत सूक्ष्मतम होने के कारण आदि, मध्य और अंत से रहित है। परमाणु में आदि बिंदु नहीं होता, अंत बिंदु भी नहीं होता, मध्य बिंदु भी नहीं होता। इतना सूक्ष्म इकाई है पदार्थ की कि आदि, मध्य और अंत से परमाणु रहित होता है। इसमें एक गंध, जो पुद्गल के गुण हैं, स्पर्श, रस, गंध, वर्ण आदि, परमाणु में एक गंध। अब ये जो गुण है, इन गुणों के भी भेद हैं। कुल मिलाकर के बीस गुणों के पर्याय का पर्याय हैं। गुणों में पुद्गल में एक गंध, गंध में एक गंध, एक वर्ण, एक रस और दो स्पर्श पाए जाते हैं। प्रदेश व परमाणु में स्कंदगत और पृथक भाव का अंतर है। प्रदेश स्कंदगत होता है और परमाणु स्कंद से पृथक हो जाता है। पृथक हुए अंश को, सूक्ष्म अंश को परमाणु और जो स्कंदगत सूक्ष्म अंश को प्रदेश कहते हैं। जब हम द्रव्य क्षेत्र, काल और भाव के आधार पर पुद्गल पर विचार करते हैं, पुद्गल के स्वरूप पर विचार करते हैं, तो हम देखते हैं कि द्रव्य की दृष्टि से पुद्गल अनंत है, अनगिनित है। क्षेत्र की दृष्टि से संपूर्ण लोक में व्याप्त है पुद्गल, समग्र लोक में पुद्गल व्याप्त है। अलोक में पुद्गल नहीं है, क्योंकि धर्मास्तिकाय और अधर्मास्तिकाय का अस्तित्व नहीं है वहां। जहां तक धर्मास्तिकाय और अधर्मास्तिकाय, जिसको विज्ञान की दृष्टि में हम कहें तो धन ईथर और ऋण ईथर कहते हैं, उसको जैनिज्म धर्मास्तिकाय और अधर्मास्तिकाय कहता है। तो लोकाकाश में धर्मास्तिकाय और अधर्मास्तिकाय का सद्भाव है, धन ईथर और ऋण ईथर हैं, इसलिए PUDGAL DRAVYA भी लोकाकाश तक ही व्याप्त है। अलोकाकाश में PUDGAL DRAVYA का अस्तित्व नहीं है, वहां कोई द्रव्य नहीं है, केवल आकाश द्रव्य है। काल की दृष्टि से अनादि अनंत है, त्रैकालिक है, तीनों कालों में इसकी विद्यमानता है। भाव की दृष्टि से यह मूर्त द्रव्य है, यह रूपी द्रव्य है, इसका रंग होता है, रूप होता है, आकार होता है। ये PUDGAL DRAVYA की विशेषता है, अन्य किसी द्रव्य में यह नहीं होता। गुण की दृष्टि से यह गलन मिलन स्वभाव से युक्त है, यह मात्र PUDGAL DRAVYA की खासियत है, इसकी विशेषता है, अन्य द्रव्यों की यह विशेषता नहीं है। स्पर्श, रस, गंध और वर्ण से युक्त PUDGAL DRAVYA ही होता है और कोई द्रव्य नहीं होता, यह इस द्रव्य की पहचान है। इस प्रकार हम PUDGAL DRAVYA पर चर्चा समाप्त करते हैं।